जय हिंद प्यारे विद्यार्थियों, आज हम लोग बात करेंगे के के पाठक के द्वारा जारी नए फरमान के बारे में, जिसमें बच्चों का 75% अटेंडेंस अनिवार्य किया गया था। यदि या जो बच्चे 75% अटेंडेंस नहीं बनाते हैं तो उनको फॉर्म भरने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो हम आपको बता दें कि किन बच्चों के लिए 75% अटेंडेंस अनिवार्य है, कौन से बच्चे 75% अटेंडेंस बनाएंगे और कौन से बच्चे नहीं बनाएंगे। बता दें कि सभी लोगों के लिए अनिवार्य नहीं है, यह अनिवार्यता को खत्म कर दिया गया, लेकिन फिर भी कुछ बच्चों के लिए अनिवार्य है। ये हम पूरा इस video में चर्चा करेंगे कि कौन बच्चे को कॉलेज जाना पड़ेगा और कौन से बच्चे को कॉलेज नहीं जाना पड़ेगा, किनको अपना अटेंडेंस बनाना पड़ेगा और किनको अपना अटेंडेंस नहीं बनाना पड़ेगा, इसके बारे में हम लोग। तो सबसे पहले बता दें, यदि आप 10, 11, 12 की क्लास में पढ़ रहे हैं तो आपके लिए ये काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। देख लीजिए, आज का ही न्यूज है आपका, 6 तारीख है ना, आज 6 तारीख का ही न्यूज है, आया है, आज का पेपर में दिया गया है। क्या दिया गया है? तो 75% उपस्थिति की अनिवार्यता खत्म, यानी जो हमारा कॉलेज में, स्कूल में 75% उपस्थिति खोजी जा रही थी, ये खत्म हो चुकी। लेकिन ध्यान रखिए, सभी बच्चों के लिए खत्म नहीं हुई। किन बच्चों के लिए खत्म हुई है अभी हम बताएंगे। क्या रहा है, 75% उपस्थिति की अनिवार्यता खत्म होने से छात्र और अभिभावकों में खुशी। यार खुशी की बात तो बनती है भैया, क्योंकि बहुत लोगों के कॉलेज काफी दूर हैं घर से, जिसके कारण वो जा नहीं पाते हैं। लेकिन फिर भी बुलाया जा रहा था, 75% अटेंडेंस खोजा जा रहा था। यदि आप 75% अटेंडेंस पार्टिसिपेट नहीं करते हैं तो आपको फॉर्म नहीं भरने दी जाएगी। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, आप फॉर्म भर सकते हैं बिना 75% अटेंडेंस को पूरा किए भी आप फॉर्म भर सकते हैं। आप अपने स्कूल कॉलेज में जाके प्रिंसिपल को, सर को बोल सकते हैं, है ना। देखिएगा, कह रहा है बोर्ड ने बिना विलंब शुल्क के 12 अक्टूबर तक मैट्रिक एवं 11 अक्टूबर तक इंटर का फॉर्म भरने की तिथि बढ़ाई। यानी जो 10 का और 12 का जो फॉर्म फिलअप हो रहा है, जो फॉर्म भरा रहा है, उसमें डेट को बढ़ाया गया है, डेट में परिवर्तन लाया गया है। मैट्रिक का जो डेट दिया गया है वो 12 अक्टूबर तक के दिया गया है, है ना। 12 अक्टूबर का तक के मैट्रिक का डेट है फॉर्म भरने का, और 11 अक्टूबर तक का डेट है किसका, इंटर का फॉर्म भरने का, यानी 12 का। जो 12 में पढ़ रहे हैं वो विद्यार्थी अभी फॉर्म भर सकते हैं। 12 तक का उनका डेट दिया गया है, डेट को बढ़ाया गया है, डेट में परिवर्तन लाया गया। और जो 10 के विद्यार्थी हैं, है ना, उनका भी डेट बढ़ाया गया है, 11-12 तक सबका डेट दिया गया है, है ना। अब इसमें बता दें, कि जो विद्यार्थी का 75% अटेंडेंस नहीं है वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ देख लीजिए, कह रहा है, क्या कह रहा है, विद्यालय परीक्षा समिति, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा मैट्रिक बोर्ड परीक्षा तथा इंटरमीडिएट बोर्ड परीक्षा 2024 में शामिल होने वाले छात्र छात्राओं की 75% उपस्थिति की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया है। जो 2024 में फॉर्म भरने वाले हैं, जो बच्चे मैट्रिक या ट्वेल्व का, उनके लिए 75% जो फीसदी जो उपस्थिति खोज रही थी ना, उसके अनिवार्यता को समाप्त कर दिया गया है। लेकिन फिर भी कुछ बच्चों के लिए 75% अटेंडेंस अनिवार्य है। वो किन के लिए है, हम मुख्य बिंदु पर बात करेंगे, है ना। तो बता दें, यहाँ देखिए आपका बताया जा रहा है, क्या बताया जा रहा है, तो कह रहा है नए आदेश में स्पष्ट किया गया है कि, कह रहा है स्पष्ट किया गया है कि मैट्रिक तथा इंटर की परीक्षा में शामिल होने वाले छात्रों के लिए 75% उपस्थिति अनिवार्य होगी। यानी कि नया आदेश जो अब आया है वो किन के लिए आया है, वैसे बच्चों के लिए है जो 2024 में परीक्षा, 2025 में परीक्षा देंगे, 24 में देंगे उनके लिए उपस्थिति अनिवार्य नहीं है। लेकिन जो बच्चे 2025 में board एग्जाम देंगे, जो बच्चे 10 का एग्जाम 2025 में देंगे या 12 का एग्जाम 2025 में देंगे, उनके लिए 75% उपस्थिति को अनिवार्य किया गया है। तो वैसे बच्चे जो 2025 में board एग्जाम देंगे वो अपना 75% अटेंडेंस को क्या करेंगे, बना लेंगे, यानी कि 75% अटेंडेंस कंपलसरी है, उपस्थिति अनिवार्य किया गया है। लेकिन जो बच्चे 2024 में एग्जाम देंगे उनके लिए कोई कंपलसरी नहीं है। तब आप लोग बिल्कुल फ्री हैं, आराम से अपना पढ़ाई को जारी रखें। जो जहां पढ़ रहे हैं, जिस कोचिंग इंस्टीट्यूट में, वहां आराम से पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। स्कूल और आपका कॉलेज जाना कंपलसरी नहीं है, अटेंडेंस नहीं भी बनेगा तो आप फॉर्म भर सकते हैं, एग्जाम दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप परफेक्टली अपना ध्यान पढ़ाई पर लगाएं और अच्छे रिजल्ट को पाएं, है ना। यदि वीडियो अच्छा लगा हो सभी बच्चे को तो आपस में सभी बच्चे को आपस में शेयर कर देंगे, ताकि सभी बच्चे को ये पता चल सके कि कॉलेज ना भी जाएं तो कोई दिक्कत नहीं है। आज के लिए जय हिंद।